बात करने के लिए लॉग इन करें www.astrotak.com जब सीता निकलती हैं घर से बाहर तो तो सीधास जी ने कविता वली में जो चंद लिखा है उसमें एक शब्द लिखा है पुरते निकसी रगबीर बधु धर धीर दे डग में मगत घर से निकली तो अपने पैर रख दिये बाहर दो पैर लेकिन ये पैर कैसे हैं गोस्वामी जी लिखते हैं धर धीर धैर ये पूरवा क्योंकि उनको पता है कि जंगल सफारी नहीं है पास दिन की ये कोई वीकेंड का ट्रिप नहीं है कॉर्बेट नेशनल पार का ये चौदे वरश है और पता नहीं कितने वरश है पता नहीं लोटके आना है नहीं तो इस बड़ी यात्रा में क्या जूरत है दुनिया की किसी बड़ी यात्रा में निकलें दुनिया की किसी बड़ी चुनौत इकलें निकलें सीता आपको सिखाती है कि धैर के साथ निकलें इसने कहते हैं उनके होट शुक गए जलकी भरिभार कली जलकी उटी सूपी गए मधुरा दर गए फिर पूझती है चलनो अब केतिक पती चे पूछती है कितना चलना है फिर पूझती है चलनो अब केतिक पर्नकुटी करियों कित जय पर्नकुटी करियों कित जय पर्नकुटी करियों पियकी लखिया तुरसा पियकी और इतनी कोमल इतनी नाजुक मिधिला की राजकुमारी अयोध्या की महरानी मेरी वज़े से खष्ट में निकली है ये सोच कर असली पती क्या है जो अपनी पत्नी के अपने साथ रहने वाले के सुख दुख को अपने अंदर मحسوس करें और असली पत्नी भी वग ये दुख को मحسوس करें और सामेज लिखते हैं तियकी लखी आतुरता पियकी लखी आतुरता पियकी अखियां अतिचारु गई जल च्वे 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 अखियां अतिचारु गई ज चाहिए कि वरन से ब्राममन है और बड़े घर में पयदा हुआ aTim लेकिन उसके साथ एक समस्या है तो है उसमें काम है और इहंकार है जो उसका सब्से बढ़ा दुश्मन राम को अपने बल पर भरोसा है और अपने दल पर भरोसा है रावन को केवल अपने बल पर भरोसा है यानि कि ये लीडर की quality होनी चाहिए कि लीडर को अपने बल और अपने दल दौनों पर भरोसा होना जाए दक्षिण में लिखी गई राम कथाओं में महर्शी कंबन की राम कथा है इराम अवतारम उसमें बहुत अद्बूत प्रसंग है जो वालमी की रामायर तो उसी रामायर में नहीं है जब राम ने लंका विजय के लिए रामेश्वरम में शिवलिंग की स्थापना की आपको पता होगी 12 जोते लिंगों में है वही रामेश्वरम जहां हमारी भारतिये वैज्ञानिक चेतना का बड़ा रिशी एपीज अबदुलकलाम कबर में आराम फर्मा रहा है वही रामेश जब उन्होंने शिवलिंग की स्थापना की तो उन्होंने कहा कि आसपास कोई आचारे ढूंड के लाइए कोई पुजारी कोई भाह्मा ढूंड के लाइए जो मेरा यग्य करा दे तो जामवंत ने कहा कि महुदै इस जंगल में समुद्र तट पर केवल पेड हैं वनवासी ह हैं हम में से तो किसी को पता नहीं है तो उन्होंने का आचारे ऐसा लाइए जो शैव और वैश्णव परंपराएं दौनों का सम्मिलन हो इसे दौनों चीज़ें आती हो तो जामवंत ने कहा कि ऐसा तो एक ही आदमी है पर वो हमारा शत्रू है पुलस्त मुनी का नाती है व अची है दुश्मन भी हो तो ऐसा हो सामने वाला भी हात में आख में पानी नहीं हात में खंदर नहीं आखों में पानी चाहिए रहत भाई का शेर है हात में खंदर नहीं आखों में पानी चाहिए ए खुदा दुश्मन भी हमको खांदानी चाहिए तो रावन जैसा आचार है, जामवन्त जब लंका पहुंचे रावन के कहने पर, महरशी कम्मन लिखते हैं कि ये बात रावन को पता चली कि जामवन्त आए हैं, जामवन्त उनके पितामे के दोस्त रह चुके हैं, तो उनको लगा कि मेरे बाबा के दोस्त हैं तो आदर करना च राक्षतों से कहा कि मेरे महल तक का रास्ता बताने के लिए उन्हें कश्णाओ हर जगे राक्षत हाथ जोड़ कर खड़े हो जाए और जिदर की तरफ इशारा कर दें उधर जामवन्त चलें कथा आती है कंभगी रामायन में महरशी कंभण की जामवन्त चुकि शरीर आकार ब आचारे बन जाएं तो उसने कहा कि श्विक्रती से पूर्व मुझे विचार करना पड़ेगा और विचार में देरी लेगेगी तो अगर आप आसन ग्रहन कर लेंगे तो अच्छा होगा मैं भी बैठ नहीं जामवन्त ने पूछा कि आपका व्यजमान कौन है तो जामवन्त करना चाहतें अपने बड़े काम के लिए तो रहाएं ने पूछा क्या ये बड़ा काम लंका विजय तो नहीं है जामवन्त ने कहा आचारे आप ठीक समझ रहे हैं ये लंका विजय का जग्य है तो क्या आप आचारे पर स्विकार करेंगे रहाएं दामवन्त दूतों के प्रतिपालक हैं, वे अपने दूत को बहुत अच्छी तरह रखते हैं, और ऐसे मर्यादावादी यजमान का आचारे मनना मुझे स्वीकार है, जाकर उनसे कह दीजिए कि मैं आओंगे। यह है रावन, जिसके घर में मा सीता सुरक्षित नहीं, शील के साथ सुरक्षित नहीं, यह है रावन, उस समय का शत्रुवी कैसा है राम का। तो जामबंत ने पूछा कि क्या विवस्था करनी पड़ेगी, क्या-क्या सामान मगाने पड़ेंगे। तो आचारे रावन ने कहा कि चुकि हमारा यजमान बनवासी है और अपने घर से बाहर है, इसलिए शास्त्र की परंपरा है कि अगर यजमान का घर ना हो बाहर कहीं पूजा करानी पड़े, तो सारी चीजों की तैयारी आचारे को स्वेम करनी होती है। तो आप कह दीजिए अपने यजमान से कि वो केवल नहाध होके स्नान करके वरत के साथ ततपर रहे, मैं सब चीने कर दूँगा। अब उसने अपने लोगों को बलाया और कहा कि पूजा करानी के लिए जाना है, ये सब सामान तयार करो। इसके बाद रावन एक रथ लेकर म सीता के पास गया। और सीता से उसने कहा कि समुद्र पार तुम्हारे पती और मेरे यजमान राम ने लंका विजय के लिए एक यग्यस आउजित किया है। और मुझे उस यग्य के आचारे के रूप में बुलाया है। अब चुकि जंगल में रहने वाले किसी भी यजमान की आचारे का काम होता है। इसलिए उसकी अर्धांगीनी की ववस्था करना ये भी मेरे जिम्मे है। तो ये रत खड़ा हुआ है। ये पुश्पक विमान है तुम इसमें बैठ जाओ। लेकिन तुम ध्यान नकना वहां भी तुम मेरी ही सरक्षा में हो, मेरी ही कैद में हो। और में आचारे रावन, तुम जे ये कहता हूँ कि तुम मेरे यजमान की अर्धांगीनी के नाते, अर्धी अजमान के नाते इस पर बैठ जाना है। कम्मन राम कथा में प्रसंग आता है कि यह सुनकर देवी सीता ने रावन को आचारे रखेकर प्रणाम किया, जो आज्या आचारे है। और अगली बास किनिये हैं, और उनके प्रणाम करने पर उसी रावन ने देवी सीता को अखंड सवभाग्यवती भव का आशिरवाद दे। इत में तुझे दब रावन पहंचा राम के पास आचारे बनकर आचारर रामन पहांचे तो दोनो भाईयों ने उठकर आचारे को प्रणाम किया। और कहा कि आचारे मैं आपको यजवान राम आपको प्रणाम करता हूँ मैं लंका विजय के लिए एक यग्य कर रहा हूँ मैं चाहता हूँ कि यहां कि शिव का विग्रह स्थापित हो ताकि देवा दिदेव महादेव मुझे आशिरवाद दें कि मैं लंका पे विजय प्राप्त कर से यह लंकेश से कह रहे हैं रावन लेकिन आचारे रावन से कह रहे हैं आचारा ने कहा कि मैं आपके यग्य को पूर्दरे संपाधित करूँगा और इश्वर महादेव चाहेंगे तो आपको उस यग्य का फाल प्राप्त होगा ये रावन ने कहा हुआ तो बताया कि हनुमान गए हैं शंकर का विग्रह लेने के लिए अब हनुमान गए हैं तो यह भी पता नहीं कि महादेव को डारेक्ट लाएंगे या कोई शिविलिंग लेके आएंगे चुकि हनुमान की तश्चीन पर एक्सपर्टीज है उनने दवाई महाने बेज़ो तो ने कहा कि पूजा में देरी संभव नहीं है महूरत नहीं टल सकता है इसलिए आप बैठिये और आपकी धर्म पत्नी वे कहा है उन्हें बुलाईए तो राम ने कहा कि आचारे मेरी धर्म पत्नी तो उपस्थित नहीं है आपर तो ऐसी कोई शास्त्रिय विधियो जिसमें उन आपकी पत्नी ने आपको त्याग दिया हूँ क्या तीनों इस्थितिया है तो राम ने कहा तीनों इस्थितिय तो नहीं है अब राम यह कैसे कहें कि आप ही है उसके कारण जामवंथ ने कहा कि आचरे पिर इसकी क्या विवस्ता है तो उन्हेंने कहा कि जब कोई जजमान जंगल में हो और उसके पास यग्य को पूरा करने के समस्त साधन ना हो तो आचारी की जिम्मेदारी होती है कि वो यग्य के साधन उपस्तित कराए तो आप विभीशन को और अन्य अपने मित्रों को भेज दीजिए मेरे यान में अर्द जज्मान सीता बैठी हुई है उन्हें बुला लाई है यहाँ यह इरा रामा वतारम में जो कंबन के रार रखी उसमें प्रसंग है उसके बाद पूजन हुआ विदिवत पूजन हुआ मा सीता ने अपने हाथ से ही वो शिवलिंग इस्तापित किया जो आज भी महाँ लंकेश्वर का शिवलिंग महाँ पर मौझूद है जिसके बारे में कहते हैं कि जब रामिश्वरम में कहते हैं कि तो राम ने काई से हटा लो ? और सुनते हैं कि पूरा हनुमान है जो लगाया वो शिवलिन्ग नहीं हटा इसलिए रामने फिर वरदान दिया कि तुम्हारा शिवलिञ में आ उपस्थित रहिगा तरे राम अश्वरम में उनके द्वारा इस्थापित भी एक aunt जो हनमाने शुर्फ के नाम से जाना जाता है, कि हनमान के दराइशापी शुर्ण है यग्य संपन हुआ और दोनों युजमानों ने, राम और सीता ने आचारे रावन को प्रणाम किया तो राम ने पूछा कि आचारे आपकी दक्षिना तो आचारे ने कहा कि आप वनवासी हैं, मैं जानता हूँ कि आपके पास कोई दक्षिना नहीं है और आप मुझे दक्षिना नहीं दे सकते और सुनमई लंका के राजा आचारे को आप क्या दक्षिना देंगे इसलिए मेरी दक्षिना आप पर रही राम संकोच में बढ़ गए, राम ने कहा कि दक्षिना रही तो आप बता दीजे ता कि मैं विदिवत तैयारी रखों कभी में देने योग्य बनुपाऊं आपको तो क्या रावन दक्षिना मागए राम ने कहा आचारे होने के नाते मैं आपसे दक्षिना मांगता हूँ कि जब मेरा अंतिम समय आए तो यजमान मेरे सामने उपस्तित रहे मैं आपसे दक्षिना मांगता हूँ कि जब में आपसे दक्षिना मांगता हूँ